जिनको कुछ अनूठा करना होता है दुनिया में वो सिर्फ अपने काम पर ध्यान देते हैं लोग क्या कहते हैं उनके विशे में इस बात पे वो गोर नहीं करते हैं सिर्फ अपना काम करते हैं नमस्कार जैहिंद मैं हूँ आपका दोस्त कविया दिगने स्वागत करता हूँ आपका आज हम बात करेंगे पहले हमने एक दो टोपिक कर लिये थे मीरा बाई वाला कर लिया हमने रामचरित मानस वाला कर लिया और अभी हम देख रहे हैं ग्रेड सेकंड की जो परिक्षा होने उसके वन लाइनर देख रहे हैं फटापट सुपर फास्ट रिविजन के तोर तोर पर जो सवाल आ सकते हैं सूर्य मल मिश्रण या मिश्रण वीर ससई के जो परथम बीस दोये हैं वहां से जो कुछ सवाल बनेंगे वो मैं यहां पर शामिल है जो कर रहा हूं देखिए अच्छा लगता है तो आप लाइक कर सकते हैं वीडियो को और दोस्तों को दिखाना चाहते हैं तो शेर कीजिए ताकि उनकी भी मदद हो जितनी मदद कर पाओगे उतनी इश्वर भी आपकी मदद करेगा और पहली बार देखने होले सब्सकाइब कर ले हैं चैनल को डिस्क्रिप्शन में टेलिग्राम का लिंक भी मिल जाएगा आपको कभी आदिगने शिंदिन आप जो टेलिग्राम चै 162 में तो ये पुछ ले जै कहां के ते ये तो ये बूंदी के थे पहले बाद बूंदी और कहां विक्रमिंश्वत सम्वत 1872 में चलिए प्रमु ग्रंथों की हम बात करने दें ग्रंथ आएगा तो इनका एस प्रकार आएगा सावाल के निमन में से सूर्यमल मिशन या सूर्यमल मिशन का ग्रंथ नहीं है तो कौन-कौन से जरूर याद रख लिजी प्रसद्ध तो इनका वन्ष भाषकर है वीर सत्सई है राम रंजाट है वन्ष भाषकर, वीर सत्सई और राम रंजाट इसके तरिक सतिरासो, बलवद वुलास और चंदो मयूग चंदो मयूग भी कई बार है जो पूछा जाता है तो ये इनके प्रमुख है जो ग्रंथ है ये ध्यान में रखना बात करते हैं कि सूर्यमल मिश्ण के गरंथ को राजस्तान में स्वाधिन्ता के लिए वीरता की उद्घोषना करने वाला अपूर्व गरंथ माना जाता है तो वो गरंथ है वीर सत्सई जो वीर सत्सई गरंथ है इसको राजस्तान में स्वाधिंता के लिए स्वतंतरता के लिए वीर्टा की उद्गोशना शंकनाद करने वाला एक अपूर वग्रंत बाना जाता है वो कौन सा है वीर सथसाई अगला हम देखें सवाल तो सूर्यमल मिशन का जन्म चारणों की किस शाखा में हुआ था दियान में रखेगा ये फैक्ट जरूर किस शाखा में हुआ चारणों की शाखा के अंदर हुआ जा सूर्यमलमिश्ण का जन चलिए माता पिता की हम बात करें तो भवानी भाई तदा चंडीदान भवानी भाई और चंडीदान जिनके माता पिता का नाम था जी इनका जो ग्रंथ है वंश बासकर इसको पूर्ण किस ने किया था वंश बाशकर को पूर्ण किस ने किया था उनके दतक पुत्र मुरारिदान ने किया था अगला सवाल है सूर्यमल की जो प्रसिद दिये उसका प्रमुकादार इस्तम गरंद कौन सा मान जाता है कि सूर्यमल किस गरंद की वज़े से सबसे ज़्यादा है जो प्रसिद हुए फेमस हुए तो वो था वंश भाशकर किस की वज़े से वंश भाशकर की वज़े से है जो ज़्यादा ये प्रसिद हुए साहब भासकर में यानि वन्ष भासकर में यहां मैं लिख देता हूँ वन्ष भासकर में किस राज्य का इतिहास चित्रित है तो बूंदी राज्य का चित्रित है साहब ध्यान में रखना इस बात को भी वीर सत्सई का रशनकाल पूछे आपको क्योंग वीर सस्य के पर्थम जो 22 वही हम अपने पाठे क्रम में शामिल है तो वीर सस्य का रचनकाल पूछे तो 1856 इस भी हो जाएगा साब वीर सस्य में परधान अलंकार पूछ ले तो वेन सगाई ये भी कई बार पूछा गया है वेन सगाई अलंकार यहाँ पर है जो पूछ वीर सस्य में तो 288 के तक्रिब हैं देखने को मिलते हैं 288 चलिए अब जो इनके दोह है वहाँ से क्या कुछ सवाल बन सकते हैं वो शामिल किये हैं तो ध्यान से देखेगा कि लाउं पर सिर लाज हूं सदा कहाउं दाज और गणवई गाउं तुझ गुण पाउं वीर प्रकास प्रस्तुत दोहे में सूर्यमल मिश्ण द्वारा किसकी वंदना की गई है तो श्री गनेश जी की वंदना है जो यहाँ पर की गई है प्रस्तुत पंक्तियों में मिश्रन द्वारा किसकी वंदना की गई तो देवी सरस्वती की है जो वंदना की गई है किसकी वंदना की गई देवी सरस्वत्ती की वंदना है जो यहाँ पर की गई है सहाब अगला सवाल देखिए कि आनी उरजानी अतुल गानी करन अगूड वानी जग रनवले मैं चिंतानी मूड चिंतानी यहाँ पर रेखांकित जो पद है इसका अर्थ क्या है चिंतन या ध्यान चिंतानी का क्या आर्थ हो जाएगा चिंतन या ध्यान या तो सिधा सिधा सवाल पूछ लिया जाएगा या फिर आपको दोहे देखकर रेखांकित कोई ने कोई पद है जो रेखांकित करके वहाँ से उस पद का जो अर्थ है जो पूछा जाएगा आपको तो चिंतन या ध्यान अगला अपना सवाल है वैन सगाई यहाँ पर इसको रेखांकित कर रखा है मैंने हाईलाइट भी कर रखा है डार्क वैण सगाई वाल या पेकिज़े erिश पोउस और वी्र हुतास एवेल में दी सहेक नदोस को रेखां कि पद से ताथ परायए क्या वैण सगाई ये दिंगल कावे का एक प्रसिद अलंकार है डिंगल कावे का ठेक किसका डिंगल कावे का बिकम बर्षयां बीत यो गण सो चंद गुणीज और विसहर तित गुरु जेट बदी समय पल्टी सीज कहीं बोलने में तुर्टी भी हो सकती है मैं प्रियास करहा हूं कि जल्दी से आपको फटा किस और संकेत क्या गया है पूरे दोहक हो जब द आप देखोगे तो रहागा संभाई पल्टी सीज का पर यह रहानम celular यहां पर यह किस और संकेत करता तो यह करता है सवाल है इक डंकी गिन ओकरी भूले कुल सभाव सूर्हा आलस येस में अकज गमाई आ तो रेखांगी पदगारत क्या हो जाएगा? एक चत्र शासन यह सवाल पूझ लेगपरी बूले कुल सभाव और सूरा आलस जेस में एकज गमाई आओ जो यह पंक्तियाने में तो आंग्रेज्टों के ये च्चत्र शासन एक डंकी का आर्थ पूछ ले तो एक छत्र शासन रही जायगा ठीक रेकांगी थ paying लें पूछ ले पूरा देकर पंक्ति में किनके ये चत्र शासन की बात की गेई तो अंग्रेज्जों के Crisp खत्र शासन के जो बात पी गई है आपर है अगला है जपे बढ़ kैंद गण्या शुबा अर्त रिखुड़ान ei जो वीरों को खाने वाली यह फिर जिस सुनकर योधा वेरम ने कि जो तयार हो जाए वो मतल्ब यह मतलब हो जाएगा बढ़ खाने का यह सवाल भी बहुत महत्वपोड है कि उच्छा जा सकता देहन में रखना अगला देखिए सत्सई दोहा मई मिसन सूरज माल जपे भड़ खानी जठे सुने काई रांसार तो रेखां कि पद सत्सई को किया है है सत्सई दोहा मई तो सत्सई कार्थ हो जाता सामने सा कई बार पुछा गए साथ सो छंदों के संग्रेवाला ग्रंत कौन सा साथ सो छंदों के संग्रेवाला ग्रंत सवाल है नथी रजोगुण जा नरा ना पूरो उफान वे भी सुनता उफने पूरा वीर प्रमाण प्रस्तु दोय में किस रसकी है जो निश्पति हो रही है तो वीर रसकी किस रस की? वीर रस کی ये दे दिया रस पूस लिया आपसे रस वाले सेक्शन में तो वीर रस हो जाएगा आपसे सवाल है जे दो ही पक उजला जुझन पूरा जोद पंक्ती में किन दो पक या पक्ष के जो बात की गई अगला सवाल है दमंगल बिन अप्चोधियन बीर धनी रोधान और जीवन धन बाला जिका छोड़ो जहर समान दो में रेखांकित पदकार थे रेखांकित पड़ नाँ दमंगल यानि युद्ध ज़िव आम बोल चाल में फिर है जो दंगल भी करने जो लग गए थे नहीं डा आया केवल बार बदा बदी निज खावनों सो डाकी सर्था रेखांगित पदगार्थ है शत्रु को खाने वाला अरी खावरणी यानि शत्रु को अरियन दुश्मन शत्रु को खाने वाला ठीक है अगला सवाल डाकी ठाकर रो रिजक ताखा रो विश एक और गहल मुआ यूत रेखांगित पदों के अर्थ बताने आपको तो रिजक आर्थ हो जाएगा जीवन वृति और ताखा का आर्थ हो जाएगा तक्षक शर्प रिजक का क्या आर्थ हो जाएगा जीवन वृति ठीक है और ताखा का हो जाएगा तक्षक शर्प इस सवाल पहले भी पूछा गया और मोहत्व पून भी है, ध्यान में है जो रखिएगा आप, अगला देखिए साहब, कि दूद लजानों पूतसम, बले लजानों ना हैं, और पंक्ति में जो रेखांकित पद है, यानि ना हैं, इसका कर्द क्या हो जाएगा, स्वामी या पती, ये भी ध्यान में रखना ना हैं यानि स्वामी या पती, अगला है समली, रेखांकित पद है समली, समली और निसंक भक, अंबक राह में जा है, रेखांकित पद का अर्थ है चील, समली यानि चील, ये भी पूछा है जो जा सकता है, बहुत अच्छा सवाल बन सकता है, अगला और अंतिम सवाल है इस कि युदो going-up है कि ईसके सवाल कि लाइक करदो अच्छा लगा ही होगा सभी दोस्तों को साजा करतो शेर कर ताग उनकी मदद हो सके पहली बार देखने वाल चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक करो और पर क्लिक कर लो ताकि आगे आने वाली वीडियो की आपको नोटिफिक्शन सूसना मिलता रहे टेलिग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है कभी आधी गने शिंदी नाम चैनल जिस पर 9200 से अधिक साती जुड़े विये हैं उसको आप जरूर जोइन कीजिए यहाँ पर सवाल सूसना में डालता रहता हूं जैहिंद फिर मिलता हूं परियास कराओं जल्दी जल्दी आपको यह वीडियो प्लग करवा दो